तो कैसे हैं दोस्तों, नमस्कार, मैं rk Mishra Engineers Adda पे स्वागत करता हूं। दोस्तों एनबीसीसी की तरफ से वैकेंसी आई सिविल और ELECTRICAL ENGINEERING के लिए, तो कुछ कंफ्यूजन्स स्टूडेंट्स के बीच में मैंने जब मैक्सिमम कमेंट को देखा तो Adda247 के ऑफिशियल वेबसाइट पे हमने एक आर्टिकल पोस्ट करवाया हूं। उस आर्टिकल को एक बार अगर आप रीड आउट करते हैं तो सारे कंफ्यूजन्स आपको दूर हो जाते हैं। तो गाइज इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा, मैं आपको अगेन बता रहा हूँ। वीडियो शुरू करने के पहले मैं थोड़ा सा एक मतलब कि प्रमोशनल, जो आज है होली, तो होली पे मतलब अड्डा आप लोगों को बहुत एक अच्छा मतलब सुनहरा अवसर दे रहा है कि आप SSC JE, RRB JE, NBCC and DSSSB JE Rajasthan and किसी भी इंजीनियरिंग एग्जामिनेशंस की तैयारी करना चाहते हैं AE JE से संबंधित, आपको टेस्ट सीरीज और बुक चाहिए तो भाई देखिए छह महीने का महापैक जो उनतीस सौ रुपये का मिलता है, आज वही आपको बारह महीने के लिए मिल जाएगा, छः प्लस छः, और बारह महीने का महापैक आज आपको चौबीस महीने के लिए अराउंड पैंतीस सौ का। इसके लिए क्या करना पड़ेगा, वीडियो के नीचे सिविल और जो भी महापैक ज्वाइन करना, चाहे सिविल का, चाहे इलेक्ट्रिकल का, चाहे मैकेनिकल का, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक पड़ा हुआ है और इसके लिए मैक्सिमम जो डिस्काउंट कोड वहां पे आपको अराउंड पंद्रह हजार नौ सौ निन्यानवे प्राइस दिखाएगा। याद रखना, लेना है तो आज ले लेना, है ना। डबल वैलिडिटी के साथ आप होली के अवसर पे आपको मिल रहा है। तो बारह महीने का मतलब दो सालों का सब्सक्रिप्शन प्लान आपको पैंतीस सौ में, बारह महीने का सब्सक्रिप्शन प्लान आपको उनतीस सौ में। तो गाइस जितना जल्दी हो सके उसमें CIVIL ENGINEERING का आरंभ बैच आपको मिलेगा और यूपीपी मतलब जितने भी बैचेस हैं सब कुछ मिलेगा। ये देखिए सिविल का महापैक है और आपको मैकेनिकल का भी महापैक आपको मैकेनिकल वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक है। चलिए शुरुआत कर देते हैं दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। हम उस आर्टिकल तक ले लेकर के चलते हैं आपको जहां पे मतलब कि ये सारी चीजें मेंशन हैं। तो आइए फटाफट ये देखिए, ये देखिए अड्डा के आपका ऑफिशियल वेबसाइट पे एनबीसीसी की आपकी नोटिफिकेशंस का आपका अस्सी वैकेंसी आपके इंजीनियर्स के लिए आया हुआ है और ये फुल टाइम जॉब है, सबसे बड़ी बात। तो स्टूडेंट्स के बीच में क्या कंफ्यूजन है उस चीज को हम थोड़ा सा रीड आउट करने की कोशिश करते हैं। देखिए ये एनबीसीसी के बारे में सारा कुछ बताया गया है और आपको यदि एनबीसीसी का टेस्ट सीरीज अगर आपको लेना है तो बच्चे यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा। और फिर उसके बाद देखिए यहाँ पे एप्लीकेशंस पंद्रह मार्च को शुरू हो रहा है। मोड ऑफ पेमेंट जो होगा एप्लीकेशंस का ऑनलाइन होगा। ये आपकी इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है। और उसके बाद आप ध्यान से देखिएगा, फिर उसके बाद यहां पे देखिएगा CIVIL ENGINEERING के लिए टोटल सिक्सटी वैकेंसी है, इलेक्ट्रिकल के लिए ट्वेंटी वैकेंसी है। और फिर यहां पे सबसे बड़ी बात एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात किया जाए तो मिनिमम एज अठारह साल है और मैक्सिमम एज अट्ठाईस साल है, ध्यान दीजिएगा। और फिर उसके बाद ये सबसे बड़ा सवाल यहाँ पे स्टूडेंट्स के मन में है, सर क्या अपर क्वालिफिकेशंस के लोग एलिजिबल हैं कि नहीं? तो मेरे भाई एक बार एक बार यहाँ पे पढ़ तो लो, एक बार यहाँ पे तुम पढ़ लो, तुम्हें खुद ही लगेगा कि ये सर ऐसा नहीं है, है ना।
यहां पे देखो, ये देखिए ध्यान से देखोगे तुम ना क्या लिखा हुआ है, 3 year full time diploma in civil engineering from the government recognise institute. मतलब यहां पे विथ 60%, इट मींस यहां पे Diploma ही लिखा हुआ है, बीटेक नहीं लिखा हुआ है। फिर उसके बाद वही इलेक्ट्रिकल में, तो यहीं पे मुद्दा आपका हट जाता है यार कि बीटेक के लोग एलिजिबल नहीं है। बार बार क्वेरी करने से क्वालिफिकेशन जो ऑफिशियल नोटिफि बना हुआ है वो तो आपका चेंज नहीं होना है दोस्तों। आइए अब नेक्स्ट पॉइंट की बात कर लेते हैं बच्चे। तो ये सारा है और नो एक्सपीरियंस यहाँ पे रिक्वायरमेंट है। एक चीज याद रखिएगा, कोई भी किसी भी तरह का एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं है। और यहाँ पे जूनियर इंजीनियर रिटन एग्जाम होगा, 100% सिर्फ रिटन का ही वेटेज रखा जाएगा। सवाल यह है दोस्तों कि आप लोगों को रिक्रूटमेंट के लिए बेसिक रिक्वायरमेंट है, आप जब देख सकते हैं। एप्लीकेशन फी 500 रुपये है। व्हेन द लास्ट डेट 14 अप्रैल है। Which branch is eligible, civil and electrical आपका इसमें एलिजिबल है। How many number of vacancies, 80 हैं। अब यहां पे सबसे बड़ी बात कि आप लोगों के मन में आएगा अब कि सर इसका Expected एग्जाम का syllabus क्या होगा। तो देखिए जो आपका पेपर होने वाला है दो पार्ट में होगा। एक्सपेक्ट यही करते हैं टेक और नॉन टेक। CIVIL ENGINEERING में आपको मोस्ट ऑफ द सब्जेक्ट जो आपको पढ़ना है मैं आपको बता देता हूं। एनबीसीसी की तरफ से SOM, FM, soil, BMC, RCC, steel, structure, irrigation, hydrology, transportation and railway and पर्टन सीपीएम, ये सारे सब्जेक्ट आपके टेक्निकल सेगमेंट जो ऑलमोस्ट हर एक इंजीनियरिंग एग्जामिनेशंस में आप पढ़ते हैं दोस्तों। सर्वेइंग भी इसमें ऐड कर लीजिएगा। फिर उसके बाद आपको नॉन टेक्निकल सेगमेंट में भी आपको वही रीजनिंग और जनरल अवेयरनेस और आपका क्वांट और यही तीन सब्जेक्ट मेनली आपका नॉन टेक्निकल का रहेगा। तो ये मैंने मुझे लगा एक आर्टिकल्स, और मैं बहुत जल्दी इस वेबसाइट पे आप लोगों को ये भी दिखाने की कोशिश करूंगा कि कौन-कौन सा सेगमेंट अभी आपको पढ़ना है, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा। तो this is the great, this is the great guys. आप लोग बस ऐसी प्रिपरेशंस करते रहिए, अड्डा के साथ बने रहिए। और अगेन एंड अगेन अगर आज के दिन अगर आपको प्रिपरेशंस की शुरुआत करनी है एनबीसीसी का, चाहे आपका DSSSB JE का, तो आज बहुत अच्छा सुनहरा अवसर है। होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं आप सभी लोगों को। महापैक चाहें तो ले सकते हैं, हमारा आपका सुझाव है और आपका कॉल होगा। बट महापैक पे डबल वैलिडिटी चल रहा है। You can join us by the code of Y two zero one. Y two zero one code आपको मैक्सिमम डिस्काउंट देगा, याद रखिएगा, सिविल, मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल के महापैक में, है ना। ये Y two zero one code maximum discount का प्रोमो कोड है, आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। तो और बाकी यहाँ पे जाने पे जो भी ज्वाइन करना है, अड्डा की ऑफिशियल वेबसाइट अथवा ऐप पे जाइए, बस टाइप करिएगा CIVIL ENGINEERING का महापैक, MECHANICAL ENGINEERING का महापैक, इलेक्ट्रिकल का। तो ये सारी चीजें हमने आप लोगों को शेयर कर दिया। और यहीं पे जैसे कि आपको कभी भी किसी नोटिफिकेशन से संबंधित जानकारी चाहिए डिटेल में, तो यहाँ पे टाइप करना Adda two four seven dot com engineering job, बस उसके बाद आपको रिसेंट सारी जॉब का अपडेट, यहाँ पे सिर्फ जॉब का अपडेट नहीं दिया जाता है दोस्तों, यहाँ पे आपको बाकी सारे इंफॉर्मेशन प्रोवाइड किए जाते हैं। बाकी सारे इंफॉर्मेशन का मतलब क्या क्या, लाइक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, syllabus क्या होगा, एग्जाम पैटर्न क्या होगा, कट ऑफ क्या होगा, एंड एक्सपेक्टेड प्रीवियस ईयर के जो भी सारी चीजें होती है, मटेरियल्स वगैरह होते हैं, सब कुछ दे दिया जाता है दोस्तों। तो जय हिंद दोस्तों, वीडियो को लाइक शेयर करते रहिए और हमारी टीम के लिए एक बार लाइक तो जरूर बनता है, क्योंकि मेहनत किया गया एनबीसीसी की आर्टिकल्स को लिखने में और हमने अभी लिखवाया ताकि आपको चीजें, सारी चीजें एक जगह पे कंपाइल फॉर्म में मिल जाए दोस्तों। Bye bye, take care. Any confusion let me know in the video sections. Final year के लोग एलिजिबल नहीं है, अगेन अगेन मैं आपको बता दूं, इसमें एक लास्ट डेट के पहले आपका डिग्री मस्ट बी कंप्लीट होना चाहिए, ठीक है। Thank you.